नमस्कार, मैं विष्णु नारायण The Bihar Mail के लिए। ये पटना का व्यस्ततम बेली रोड है और ये यहाँ ये शेखपुरा मोड़ है और ये रास्ता एयरपोर्ट की ओर जाता है, जो आप ख़ास तौर से मैं दिखा दूं आप सभी लोगों के लिए। तो इक्का दुक्का गाड़ियां जिन्हें किसी तरह की इमरजेंसी है वही गाड़ियां आ जा रही हैं। यहाँ पर गार्ड जो हैं लोगों की सुरक्षा के लिए एहतियातन जो हैं तैनात हैं, वो सभी लोग भी साथ साथ मास्क लगाए हुए हैं। तो जिस तरीके का Janta Curfew का इंतज़ाम है और ये इक्का दुक्का गाड़ियां जो जिन्हें किसी तरह की इमरजेंसी है यानी जिन्हें जहीं जाना है, ये एयरपोर्ट की ओर जाती हुई सड़क है ख़ास तौर से। तो ये आमतौर पे बिल्कुल जाम, थकाधक जाम लगा रहने वाला जो सड़क है, मुख्य सड़क बेली रोड, उसकी उसका वर्तमान जो है दृश्य इस तरीके का है कुछ। ये आप सभी लोगों को दिखाना है, साथ साथ अपील भी करनी है कि ज़रूरी नहीं हो, जब तक बहुत ज़रूरी ना हो तब तक आप अपनी अपने घरों से न निकलें। वैसे तमाम लोगों को निकलने के लिए छूट है, चाहे वो स्वास्थ्यकर्मी हों या मीडिया कर्मी हों या कोई पुलिस का पुलिस के महकमे का आदमी हो, तो वो तमाम लोग निकल सकते हैं कि नहीं, चूँकि उनके लिए निकलना ज़रूरी है। अन्यथा तब तक ना निकलें जब तक किसी तरह की कोई इमरजेंसी ना हो। और चारों तरफ इस बीच ब्लैक मार्केटियर्स का भी जो है बाज़ार वो जो है गर्म हो गया है। तो ब्लैक मार्केटियर से बचने के लिए यहाँ पटना की जो स्थिति मैं देख पा रहा हूँ, आप सभी लोगों को जो दिखाना भी है ख़ास तौर से कि वो ऐसी कई दुकानें हैं जो ख़ास तौर से थोड़ी दूर आगे चलने पर सुधा मिल्क पार्लर और जैसी तमाम दुकानें जो किराना की आपकी जो ज़रूरत की ज़रूरत की चीज़ें हैं वो मिल रही हैं। तो इसके लिए बहुत हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। आ, ऐसा ना हो कि आप ही सब कुछ अपने पास जमा करके रख लें और उसकी वजह से दूसरे लोगों को दिक्कत होने लगे। तो मास्क लगाएं, समय समय पर हाथ धोएं और तो ये और जब ज़रूरत हो, जब तक बहुत ज़रूरत ना हो तब तक सड़क से ना सड़क पर ना निकलें, अपने घरों में ही कैद रहें। जो जो Janta Curfew का आह्वान है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, उसमें सहयोग करें और ये ज़रूरी भी है। इस बीच जब पटना के भीतर और बिहार के भीतर अभी तक कल तक ऐसा था कि कोई केसेस पॉजिटिव नहीं पाए गए हैं, इस बीच दो केसेस पॉजिटिव भी पाए गए और एक की मौत भी हो गई। तो उसको लेकर के अब जिस तरीके की पैनिक किसी तरीके का ना फैले, इस बात का भी ख्याल रखने की ज़रूरत है। अपने अपने स्तर पर जो तमाम लोग जागरूक हैं उनको जागरूकता फैलाने की ज़रूरत है। तो आमतौर पर ये जो बहुत व्यस्ततम और एकदम जाम लगा रहने वाला जो सड़क है वो उसकी स्थिति, और इसी रास्ते पे जब आगे बढ़ेंगे हम धीरे धीरे तो IGIMS या जो मेडिकल स्टोर्स हैं तमाम अलग अलग, या मेडिकल की जो भी दुकानें हैं वो खुली हुई हैं, तो मेडिकल इमरजेंसी में किसी तरीके के जैसे कि अमरनाथ आयुष्मान हॉस्पिटल का एम्बुलेंस, तो एम्बुलेंस आता जाता दिख रहा है। पुलिस जो है लगातार उसकी गाड़ियां पुलिस की घूम रही हैं और वो लोग तमाम लोग इस बात का खास तौर से लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि लोग सड़क पर न निकलें जब तक बहुत ज़रूरत न हो। मैं ठीक हूँ ऋतिक, तुम कैसे हो? अपना ख्याल रखने की ज़रूरत है, घर में रहने की ज़रूरत है। आप जब तक बहुत ज़रूरत ना हो घर से बिल्कुल बाहर ना निकले। तो ये खास तौर से दिखाना भाई अमरनाथ आयुष्मान हॉस्पिटल, इसकी नर्स जो है उसके दरवाजे पर खड़ी हैं और कुछ लोग इक्का दुक्का लोगों का निकलना जारी है, मगर वो लोग आमतौर पे जो एक चीज़ आपको खास तौर से दिखेगी ही वो दिख ही रही है। ये पटना का व्यस्ततम बेली रोड है और यहाँ ये तमाम जो दुकानें हैं वो खास तौर से बंद हैं, तो इसलिए किसी तरीके के पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अपने अपने स्तर पर हर तरीके से सभी लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत है। ये हेल्थ इमरजेंसी है और बिहार इसके जद में आ चुका है, जबकि ये हम सभी इस बात को बखूबी जानते हैं कि बिहार के भीतर अगर इस तरीके का पैंडेमिक या महामारी अगर फैलती है तो बिहार उससे कितना सक्षम है निपटने में। इन इन तमाम चीज़ों से हम सभी वाकिफ़ हैं। और इस बीच जब अलग अलग हमारे सोशल मीडिया के वॉल्स पर, फेसबुक पर और ट्विटर, इंस्टाग्राम पर हर जगह जब इस तरीके की खबरें खास तौर से आने लगी हैं तो उस चीज़ का खूब खूब ख्याल रखिए। अप, अपने इर्द गिर्द खाने पीने का सामान जुटा करके रखिए, किताबें पढ़िए। तो ये आप सभी लोगों से आग्रह है और किसी तरह के पैनिक ना करिए। दुकानें खुली हैं जो आपके ज़रूरत की खास तौर से जो दुकानें हैं, मैं खुद निकला था जब थोड़ी देर पहले तो मैंने देखा तो वो दुकानें खुली हैं। सुधा का पार्लर मुझे खुला हुआ दिखा। इसके अलावा भी जो किराने की दुकान है, मेडिकल स्टोर्स हैं, वो खुले हुए दिखे। तो इसलिए किसी भी तरीके से परेशान होने के बजाय सबको साथ लेकर के और सबको जागरूक करते हुए चलने की ज़रूरत है। और जिस तरीके के जो अब अब तक ऐसा नहीं है कि इसके बारे में बहुत कुछ बताने की आप सभी लोगों को ज़रूरत है, सभी लोग इन तमाम चीज़ों से वाकिफ़ ही हैं। हाँ जी इस्माइल, बिहार में कोरोना से एक मौत हो गई है, एक और केस पॉजिटिव। हालांकि इस बीच जो एक असम से खबर आ रही थी कि एक बच्ची, जो छोटी बच्ची थी, वो पहले कोरोना पॉजिटिव मगर बाद में आ गया कि वो कोरोना नेगेटिव ही है। तो ये चीज़ें आपको ख़ास तौर से आप लोगों को दिखानी थी और बताना था कि ये पटना का व्यस्ततम जो है सड़क है बेली रोड, जिसपे आमतौर पे इस समय अब बहुत जाम लगा होता है। और तो ये तमाम चीज़ें आप सभी लोग अपने इर्द गिर्द भी जो मैसेजेस जो जिस तरीके से फैला सकते हैं और इस लाइव को भी जो लोग देख रहे हैं वो तमाम लोग शेयर करते चलें ताकि लोगों तक जो भी जागरूकता का मामला है वो पहुँचे। तो ये मेडिकल स्टोर्स साथ साथ खुले हुए हैं। इस तरफ अगर मैं दाहिने तरफ आपको घुमा करके दिखा दूं, यहाँ हम IGIMS hospital की ओर ख़ास तौर से बढ़ रहे हैं और ये मेडिकेयर करके the health and medical store, तो ये खुला हुआ है। तो वहाँ से अगर किसी भी तरीके की कोई मेडिकल इमरजेंसी है तो उसमें भी आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। छोटे बड़े जो किराना के किराना की दुकानें हैं जहाँ से आप ज़रूरत की चीज़ें ले सकते हैं ख़ास तौर से, वो तमाम। और इस बीच रेलवे इसमें भी जो पैसेंजर ट्रेन की आवाजाही इकतीस तारीख तक बंद कर दी गई है, वो खबर भी आप सभी लोगों ने देखी होगी। और इसके अलावा पटना और से जो मीठापुर बस स्टैंड है, यहाँ से इंटरनेशनली भी जहाँ से बसें खास तौर से जाती आती हैं, तो उसे भी बंद कर दिया गया है। तो जब तक ज़रूरत ना हो तब तक एनएमसीएच में दूसरी मौत हुई है ऐसा कुछ अभी तक खबर नहीं है और इस तरीके की अफवाहों से बचें। अभी तक ऐसी कोई पुष्टि नहीं हुई है कि दूसरी मौत हुई है एनएमसीएच के भीतर। और एनएमसीएच के भीतर तो वैसे भी आ, कोई मौत नहीं हुई है। पटना एम्स के भीतर ही खासतौर से आ, मौत हुई है जो हुई है। तो अभी एक और केस पॉजिटिव है उसके अलावा, तो इसलिए आ, अमन इस तरीके के अफवाहों को आगे भी बढ़ने से बचाना है आपकी, हमारी, हम सभी लोगों की जिम्मेदारी है। तो इस तरीके की जैसे सुधा मिल्क पार्लर जो खास तौर से बच्चों के लिए और छोटे बड़े बुजुर्गों के लिए जो ज़रूरत है खास तौर से, वैसी ज़रूरत की दुकानें जहाँ से आप ब्रेड, दूध और तमाम चीज़ें ले जा सकते हैं। तो और ऐसा नहीं है कि आप ले जा कर के जमा कर लीजिए उन तमाम चीज़ों को, जितनी ज़रूरत हो उतनी ही चीज़ें ले जाएं। क्या भैया खुल रही है रोज़ सुबह आपकी दुकान?
हाँ, दुकान तो खुल रही है, बाकी अफरा तफरी मार्केट में मचा हुआ है।
हम्म,
जिनको लेना है एक किलो ले रहे हैं, पाँच किलो, छः किलो।
हम्म,
इस पे यदि सब संयत बरतते तो अफरा तफरी नहीं मचेगी। बहुत ज़्यादा परेशान हो जा रहे हैं। कल दो घंटा दुकान सामने डिस्टर्ब रहा पब्लिक का भीड़ के चक्कर के, क्योंकि लेना है जो एक किलो ले रहे थे वो सीधे चार पाँच ले रहे थे।
हम्म,
इससे हम अपना क्वांटिटी बढ़ाए थे, बाकी उतना नहीं बढ़ा पाए थे, क्योंकि बढ़ाए थे तीन सौ लीटर, बाकी क्षम डिमांड था कि लग रहा था कि दो सौ दो हज़ार भी लीटर रहता तो बिक जाती। लोग का अफरा तफरी है और लोग शांति नहीं बनाए हैं, इससे लगता है कि दुकानदार परेशान भी हो रही है। जो दुकान
तो आप हमारे माध्यम से कुछ कहना चाहें तमाम आसपास के लोगों को या बिहार वालों?
आसपास का लोग से कहना चाह रहे हैं कि इसमें सब अपने अपने सुरक्षा रहें और सामान पे कोई कमी नहीं है। सामान कोई स्टॉक अभी कमी नहीं हुई है कि इतना लग रहा है कि दो एक दिन का बंदी है, लग रहा है कि एक साल का बंदी होने वाला है। इसलिए लोग में खौफ बैठा हुआ है। जिनके यहाँ एक लीटर का खपत है दूध, वो सीधे पाँच लीटर दूध ले रहा है। क्या है, और लोग जो आएंगे वो क्या करेंगे?
हाँ, तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से, जैसा कि आपने सुना भी, इसलिए भी हम लाइव को आगे बढ़ाते हुए इन दुकान तक आ गए। खासतौर से सुधा मिल्क पार्लर है, आ, ये लगभग लगभग हम आईजीएमएस के सामने बढ़ते चले जा रहे हैं। तो यहाँ सुधा मिल्क का जो पार्लर है और देख रहे हैं कि वो उनकी आ, उनका कहना है साफ तौर से कि जितनी ज़रूरत है उतनी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ें में मंगा रहे हैं, मगर अगर अगर सभी लोग इस तरीके से जमा करने की मानसिकता से रहेंगे, एक लीटर दूध का काम है और आप पाँच लीटर अपने घर में दूध रख लेंगे तो कैसा संभव है? बच्चों के लिए दूध की दिक्कत हो जाएगी, खासतौर से बच्चों को ज़रूर ज़रूरत होती है इस ब्रेड भी आप देख रहे हैं, तो ये तमाम चीज़ें हैं इनके पास। और इस तरीके की और भी अलग अलग दुकानें, इससे पहले भी मैं जिस दुकान पर था वहाँ वो दुकानें खुली थी और मेडिकल का जो भी मामला है ख़ास तौर से वो, और, और साथ साथ ये इतने लोग जमा भी मत होइए यहाँ पर, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, जो काम है अपना निकलिए, अपने अपने रास्ते निकलिए। तो ये खास तौर से चीज़ें भी आप लोगों को दिखानी थी। तो ये पटना का मुख्य जो बेली रोड है, आमतौर पे जाम रहने वाला, धक्कम पेल वाला जो बेली रोड है उस पर, और ये कुछ लोग जैसे ये जो आपको टुक टुक या बैटरी रिक्शा जाता हुआ दिख रहा है, तो ऐसा लग रहा है कि एयरपोर्ट से लोग आ रहे हैं और उनके लोगों, उन लोगों के लिए भी ट्रांसपोर्टेशन का कोई इशू नहीं है। पुलिस की गाड़ी लगातार पेट्रोलिंग कर रही है सड़क पर। हमारे आगे भी जब हम देख पा रहे हैं तो वहाँ पुलिस की एक गाड़ी खड़ी है लगभग आईजीएमएस के सामने। जी आरिफ, बिल्कुल स्वस्थ रहने का मंत्र ये भी है कि खुद को दूसरों से दूरी बनाए रखें। बिल्कुल दूसरों से पर्याप्त दूरी आपको बना करके रखनी है, एक से दो फीट की, है ना। और अपने चेहरे को बार बार छूने से बचें, साबुन से हाथ धोएं रह रह करके, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें। तो इस तरह के, के, के ख़ास तौर से जो भी परामर्श है, डॉक्टरी परामर्श, उन सारी चीज़ों का अब तक ऐसा नहीं है कि कोरोना के बारे में लोग को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, सारी चीज़ें लोगों तक पहुंच ही चुकी हैं। ये पुलिस की गाड़ी भी यहाँ खड़ी है जो एहतियातन, ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले पेट्रोलिंग कर ही रहे थे ये लोग। तो ये सारी चीज़ें भी दिखानी है आप लोगों को साथ साथ। और जब तक ज़रूरत ना हो सड़क पर ना निकलें। ये हेल्थ इमरजेंसी है, हम सभी लोगों को आ, आ, ये देखना बदा ही था। ये हमारा टाइम है, टफ टाइम है, मगर when the going gets tough the tough gets going. तो अपना ख्याल रखने की ज़रूरत है, बुजुर्गों का ख्याल रखने की ज़रूरत है, बच्चों का ख्याल रखने की ज़रूरत है। और जब तक ज़रूरत ना हो तब तक बिल्कुल सड़क पर मत निकलिए, मत निकलिए, मत निकलिए। आप ये रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से भी। आ, जी बिल्कुल सिविल नाफरमानी नहीं करनी है। आ, सिविल नाफरमानी के लिए और तमाम नाफरमानियों के लिए फिर से जो उचित समय होगा तो आप फिर से उचित चीज़ों के और उचित मांग के लिए सड़कों पर उतरिएगा, मगर अभी ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है और इससे बिल्कुल ही बचने की ज़रूरत है। तो ये मेडिकल स्टोर भी ख़ास तौर से इसलिए इस चूँकि चारों तरफ जिस तरह की अफवाहें हैं, और आप इससे पहले भी जो सुधा का जो मिल्क स्टोर था उसके पास मैंने आप सभी लोगों को दिखाया भी, तो ये मेडिकल स्टोर्स खुले हैं और किसी भी तरीके के मेडिकल इमरजेंसी में भी जो आपको परेशान होने की और हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। तो छोटी बड़ी तमाम दुकानें जो हैं वो खुली हुई हैं, अस्पताल खुले हुए हैं, अस्पताल के भीतर जो भी मेडिकल इमरजेंसी है और इमरजेंसी वार्ड हैं वो खुले हैं, हालांकि ओपीडी वगैरह बंद हैं। ये तमाम इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक अभी पहुंच ही गई होगी। अब पटना में मीठापुर का जो बस स्टैंड है, ख़ास तौर से जहां से नेशनली, इंटरनेशनली या, या राज्य के अलग अलग हिस्सों में, ज़िलों में जो तमाम गाड़ियां आती जाती हैं, उनका जो है परिचालन ठप हो गया है, उनको रोक दिया गया है। ये IGMS Indira Gandhi Institute of Medical Sciences Patna का मुख्य द्वार है और आमतौर पे बिल्कुल व्यस्त रहने वाली ये सड़क भी बिल्कुल सूनी है। गार्ड लोग बैठ करके सुस्ता रहे हैं मास्क पहन पहन करके, तो इसलिए यहाँ भी ओपीडी बंद कर दी गई है इस बीच और लगातार। तो ये आप सभी लोगों को दिखाना था और बताना भी था, लाइव को शेयर करते चलना है आगे, ताकि ये जागरूकता और ये मुहिम आगे बढ़ती रहे। हमारी सभी लोगों की ये जिम्मेदारी बनती है, अहम जिम्मेदारी बनती है। तो और जितनी ज़रूरत की चीज़ें हों उन्हीं ज़रूरत की चीज़ों को उठाएं, कोई हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें हम सभी लोगों के बीच ही हैं, हमारे सब के लिए ही हैं। और तो इसी तरीके से ये लाइव करते हुए मैं आगे बढ़ रहा हूँ। मेडिकल की जो भी दुकानें हैं ख़ासतौर से दिखा रहे हैं हम कि मेडिकल की दुकानें खुली हैं, उनको इस तरीके के डायरेक्शंस हैं। और स्वास्थ्य कर्मियों, मीडिया कर्मियों के अलावा बहुत सड़क पर घूमने के और पुलिस कर्मियों के अलावा आपको ज़रूरत नहीं है। तो ये, ये एक यहाँ पर मेडिकल स्टोर नहीं है, ये किराना स्टोर है और किराना स्टोर खुला हुआ है। क्या सर आपका किराना स्टोर है? आप किसी तरह की कोई दिक्कत उक्कत तो नहीं है?
ना ना, कोई दिक्कत नहीं।
ऐसा तो नहीं हो रहा है कि बहुत ज़्यादा ज़्यादा सामान वामान ले जा रहे हैं लोग?
ना ना ना, वैसा कोई नहीं है। हल्का फुल्का है, वैसा कोई अथी नहीं है, भीड़ भाड़ नहीं है।
हल्का फुल्का।
कल ही से तो सब कल ही स्टॉक हो गया सब कर लिया है।
ठीक है, ज़्यादा एक दूसरे से सटने की भी ज़रूरत नहीं है, ये भी डायरेक्शन मालूम है ना? हाँ, कि दस लोग पाँच लोग को जुटने की ज़रूरत नहीं है, सब लोग अलग अलग
जी मालूम है जी। जी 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 हाँ। हाँ प्रशासन खुद ही अपना तैनात किए हुए हैं कि किसी चार को पाँच को एक साथ नहीं रहें अकेले घूमे फिरे कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ।
और फिर ज़्यादा भी नहीं घूमे कि थोड़ा सा नॉर्मल अपना घूम फिर के अपना फिर घर में चले जाएँ।
तो बिल्कुल इससे लड़ना है सभी लोगों को साझा रूप से। ठीक है, तो ये मेडिकल जो भी दुकानें हैं, मेडिकल की और किराना की छोटी बड़ी दुकानें हैं, वो खुली हैं और किसी भी तरीके की पैनिक की ज़रूरत नहीं है। आ, इस, ये महामारी है, हम सभी इस बात से वाकिफ़ हैं और इससे आपको हम सभी लोगों को साझा रूप से लड़ना है। जो भी Janta Curfew की बात प्रधानमंत्री ने कही है, उससे भी खास तौर से मास्क वगैरह सारा जो है वो लगा करके चलते रहने की ज़रूरत है। अब जो मास्क नहीं है वो लोग गमछी रुमाल का इस्तेमाल करेंगे। अब मेडिकल की दुकानें खास तौर से आप लोगों को दिखानी है कि ये खुली हुई हैं, इसलिए किसी तरीके को हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। क्या साहब मास्क वगैरह का क्राइसिस है या अभी कुछ आया है आप लोगों के पास में?
मेरे पास कुछ आया हुआ है अभी मेरे पास मास्क।
हाँ, मास्क का क्राइसिस है, मतलब लोग और ये सारा सैनिटाइजर और सोप वगैरह सब
जी हाँ अवेलेबल है मेरे पास।
वो अवेलेबल है। तो इससे वही आप सभी लोगों को दिखाना और बताना है कि इससे हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। हम सभी लोगों को साझा तौर पे और दो चार पाँच लोग लोगों को ज़रूरत है कि उससे ज़्यादा लोग कहीं भी ना दिखें, जब तक ज़रूरत ना हो तब तक उससे अधिक लोग देखें। और ये पेट्रोलिंग की लगातार गाड़ियाँ जो हैं आगे पीछे पुलिस की, तो तमाम लोग डायरेक्शन देते हुए कि ज़्यादा लोग सड़कों पर ना चलें, ना दिखें जब तक ज़रूरत ना हो। पटना पुलिस आपकी सेवा में तत्पर। तो ये चीज़ खास तौर से दिखानी है आप लोगों को। और मेडिकल की दुकानें भी खुली हैं और किराना की भी दुकानें खुली हैं, तो जो आपकी ज़रूरत की चीज़ें होंगी वो ख़ास तौर से आप सभी लोगों को मिल जाएंगी, उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आ, मगर आप लोगों को भी इस बात का विशेष ख्याल रखना है आ, कि आप भी किसी तरह का पैनिक ना फैलाएं। और बिहार में जब इस तरह के केसेस जो रिपोर्ट्स हुए हैं और अब जो खबरें आने लगी हैं, उसके बाद ख़ास तौर से एहतियात बरतने की ज़रूरत है। एहतियात ही इस मामले में ख़ास तौर से आप सभी लोगों को, इतने लोग मत एक साथ खड़े होइए, चलिए निकलिए, बुझाइए नहीं रहा है। तो इस तरीके की ये तमाम, अभी थोड़ी देर पहले ही मैं इनके पास आया था खुद भी दूध लेने के लिए, ये, ये समझ नहीं पाया था कि मिल रहा है कि नहीं, क्योंकि कल शाम को तो दूध खत्म हो गया था। क्या साहब आज ऐसा तो नहीं है कि बहुत ज़्यादा ज़्यादा लोग ले जा रहे हैं?
हाँ कर ले जा रहे हैं।
ले जा रहे हैं। अब सिचुएशन कंट्रोल में है?
हाँ कंट्रोल में है।
कंट्रोल में है। कुछ अपनी ओर से कोई रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, बताना चाहेंगे कुछ?
मेरी तरफ से वही कि जो सरकार ने कहा है कि जितना अपने आप को सेफ कर सकें कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। पब्लिक है, सरकार की पूरी बात को ध्यान से नहीं सुना है। कुछ लोग ऐसे व्यक्ति हैं जो अभी से ही सामान को ज़्यादा स्टॉक करने का कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। जो भी हो वो तो सरकार बोला कि जो भी ज़रूरत का चीज़ है वो मिलेगा ही, उसके लिए कोई दिक्कत होगी नहीं।
इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है, आपके तमाम ज़रूरत की जो चीज़ें हैं, और इतने लोग एक साथ मत खड़े हुए, चलिए अलग अलग निकलिए, यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है बच्चा लोग, चलो अपने अपने घर, बारात आइल भैया। तो ये पटना का व्यस्ततम बेली रोड और ये वहाँ का, ये आईजीएमएस के ठीक बगल का ये दृश्य है। तो इस तरीके से आप सभी लोगों को बताना है और अपने स्तर पर सभी लोगों को जागरूकता फैलाने की ज़रूरत है। ये लाइव जो लोग भी देख रहे हों वो लोग शेयर कर दें आगे, ताकि ये जागरूकता का जो मामला है वो आगे भी बढ़ता रहे। अगर पेज को नहीं अब तक लाइक किया है तो लाइक कर लें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यही चीज़ खासतौर से आप सभी लोगों को दिखानी थी, बतानी थी, समझानी थी। The Bihar mail के लिए मैं विष्णु नारायण, बहुत धन्यवाद।